Good evening. UP SSSC परीक्षाओं की तैयारी कर रहे सभी छात्रों के लिए बहुत अच्छी खबर है। जैसा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने चुनाव के पहले कहा था और शपथ लेने के बाद उन्होंने घोषणा की है, सौ दिन में तेरह हज़ार छः सौ पचासी पदों पर भर्ती की जानी है UP SSSC के द्वारा और UP SSSC को इसके लिए निर्देश जारी कर दिए गए हैं कि 100 दिन में तेरह हज़ार छः सौ पचासी पदों पर भर्ती प्रक्रिया पूरी कर ली जाए। तो आइए जान लेते हैं क्या रहेगा इसकी प्रक्रिया और कौन-कौन से पद हैं जिन पर ये भर्ती होनी है। तैयारी शुरू कर दीजिए, समय बहुत कम है। अपने साथियों और मित्रों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इसकी जानकारी हो जाए और अपनी तैयारी शुरू कर दें। तो ये है लेटेस्ट अपडेट। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग 100 दिनों में विभिन्न विभागों के कुल तेरह हज़ार छः सौ पचासी पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन निकालेगा। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से अधियाचन भेजने की प्रक्रिया में तेजी लाने की व्यवस्था भी की जाएगी। यानी आने वाले 100 दिनों में अलग-अलग विभागों के तेरह हज़ार छः सौ पचासी पद जिन पर अधियाचन प्राप्त हो चुका है उन पर भर्ती का विज्ञापन निकाला जाएगा और इस भर्ती को 100 दिनों के भीतर पूरा भी किया जाएगा। तो पूरी खबर विस्तार से, ये लखनऊ से खबर है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अगले 100 दिनों में विभिन्न विभागों के कुल तेरह हज़ार छः सौ पचासी पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन प्रकाशित करेगा। आयोग इक्कीस हज़ार पाँच सौ सत्तर पदों पर भर्ती के लिए परीक्षाएं आयोजित करेगा और इस अवधि में आयोग की ओर से तेरह हज़ार इकतालीस पदों के रिजल्ट घोषित किए जाएंगे। यानी 100 दिनों में तीन कार्य होंगे। तेरह हज़ार छः सौ पचासी पदों के लिए विज्ञापन प्रकाशित किए जाएंगे, इक्कीस हज़ार पाँच सौ सत्तर पदों पर परीक्षाएं कराई जाएंगी और तेरह हज़ार इकतालीस पदों के रिजल्ट घोषित किए जाएंगे। ये 100 दिनों का टारगेट दिया गया है UP SSSC को। तो समय बहुत कम है। वर्ष 2022-23 के दौरान विभिन्न विभागों में सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा के आधार पर की जाने वाली भर्तियों के लिए संबंधित विभाग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग तक 30 अप्रैल तक अधियाचन भेज देंगे। कार्मिक विभाग इसकी व्यवस्था बना रही है, बना रहा है।
यानी जो प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा में रिक्त पद हैं, उनके लिए 30 अप्रैल तक अधियाचन मांगा गया है 22-23 के दौरान। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से अधियाचन भेजने की प्रक्रिया में तेजी लाने और इसे जवाबदेह बनाने के लिए विभागों की ओर से अधियाचनों को पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन भेजने की व्यवस्था की जाएगी। पहले हार्ड कॉपी भेजी जाती थी, लेकिन अब पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन भेजा जाएगा किस विभाग ने कितनी वैकेंसी है, इससे चयन प्रक्रिया की प्रभावी निगरानी हो सकेगी। कार्मिक विभाग ने ये भी तय किया है कि अगले सौ दिनों में ज्येष्ठता के आधार पर की जाने वाली पदोन्नतियों के मानक निर्धारित करने के लिए शासनादेश जारी करेगा। यानी सीनियरिटी कम प्रमोशन, उसके लिए क्या गाइडलाइंस होगी, ये भी सौ दिनों के भीतर जारी हो जाएगी शासन के द्वारा। अभी राज्य सरकार की सेवाओं में प्रमोशन के लिए अनुपयुक्त को अस्वीकार करते हुए ज्येष्ठता के आधार पर की जाने वाली पदोन्नतियों के लिए कोई मार्गदर्शक सिद्धांत नहीं है। तो गाइडलाइंस भी जारी की जाएंगी कि किस आधार पर, सीनियरिटी के आधार पर प्रमोशन किया जाए। इसकी वजह से विभिन्न चयन समितियां अलग-अलग मानक अपनाती हैं, चयन में एकरूपता नहीं होती है। मार्गदर्शी सिद्धांतों के लागू होने से सरकारी कर्मचारियों के बारे में विभागीय चयन समितियों को निर्णय लेने में आसानी होगी। वस्तुनिष्ठ, पारदर्शी, समरूपी तरीके से प्रोन्नति की कार्यवाही की जा सकी। तो इस तरह से अब तीन कार्य होने हैं। पहला तो विज्ञापन जारी होगा, दूसरा इक्कीस हज़ार पदों पर परीक्षा कराई जाएगी और इसके बाद जहाँ जहाँ वैकेंसीज है उनसे अधियाचन मांगे जाएंगे। तो अब समय शुरू हो गया है गवर्नमेंट जॉब मिलने का, परीक्षाओं का, रिजल्ट्स का। तो पूरी तरह से आप अपनी तैयारियों में लग जाएं, समय कम है। ये जानकारी आपको इसलिए मैं दे रहा हूं ताकि आप पहले से अवेयर रहें, अपनी तैयारी बूस्टअप करें और सिलेक्शन लें। Okay, thank you.